Hello everyone, welcome back to avi008। कैसे हैं आप सब? आज जो बात करने वाले हैं न्यू creta के इंफोटेनमेंट स्क्रीन के बारे में बात करने वाले हैं डिटेल्ड में, कि उसके अंदर हमें क्या कुछ मिलने वाला है। बाकी अगर आप पूरी फुल वीडियो देखना चाहते हैं इस कार की तो चैनल पे है ऑलरेडी, वो आप देख सकते हैं, जिसमें कम्प्लीटली उसका रिव्यू है। आज सिर्फ बात करेंगे इसके इंफोटेनमेंट स्क्रीन के बारे में, जो भाई 10.25 इंच की है, तो उसके अंदर क्या कुछ मिल जाता है। तो कंप्लीट एक बार देख लेते हैं, चलो अंदर ही चलते हैं सीधे और फिर बात करते हैं। तो ये है यार इसकी पूरी इंफोटेनमेंट स्क्रीन, और ये भी डिजिटल है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। लेकिन इसके बारे में बात ना करके सिर्फ इसके बारे में, इसके अंदर क्या क्या फीचर्स हैं उस सबको एक्सप्लेन करता हूँ मैं। सिंपली भाई एसेसरी मोड पे डाल लेते हैं। तो ये है आपके सामने सिंपल डिस्प्ले, जिसमें यहाँ पे ये होम बटन है। यहाँ पे सिंपल आप होम पे आ गए और यहाँ पे ये नेविगेशन शो कर रहा है, टाइम शो कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पे पूरी सारी सेटिंग्स आ जाती हैं, जिसमें मैप हो जाता है। ये आपकी मैप है कि बेसिकली क्या है, और साथ के साथ ना ये स्प्लिट स्क्रीन है, तो यहाँ पे जो मीडिया, जो बेसिकली गाना चल रहा होगा ना, वो भी आपका चलता रहेगा। यहाँ से आप अपना बैक कर सकते हो। आपकी कम्प्लीटली सिर्फ और सिर्फ ये शो होएगा नेविगेशन। यहाँ से आप होम पे जाओ। इसके बाद ये वही नेविगेशन हो गया। फ़ोन, फ़ोन के अंदर क्या कुछ मिल जाता है, तो बेसिकली कनेक्शन है, कैसे कनेक्शन करना है, यहाँ पे आपको ब्लूटूथ वगैरह कनेक्ट करना है, उस सब के लिए है। यहाँ पे इसका नाम आ गया, अपने सिंपल फ़ोन में कनेक्ट कर सकते हो आप ब्लूटूथ वगैरह खोल के। इसके बाद फ़ोन प्रोजेक्शन आता है, जैसे खोल के ही देख लेते हैं कि एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो, उसके लिए यहाँ पे नीचे की तरफ यूएसबी लगानी पड़ेगी। अगर आप एंड्रॉयड चला रहे हैं तो एंड्रॉयड कनेक्ट कर लीजिए, और एप्पल वाली तो एप्पल वाली लीड कनेक्ट कर लीजिए। इधर वॉइस मेमोज हो जाएंगे इसके अंदर आपके कि are stored in this vehicle system until deleted. तो वॉइस मेमोज बेसिकली वो रिकॉर्डिंग करते हैं ना, तो आप इसको रिकॉर्ड भी कर सकते हो। इसके अंदर वॉइस मेमो का फीचर है, और वन ट्वेंटी एट एम बी तक की इसके अंदर आपको मिल जाती है। इसके अलावा भाई क्लाइमेट कंट्रोल्स हो गए, यहीं से आप कंट्रोल कर सकते हो। टेम्परेचर अप एंड डाउन, यहाँ से अपना स्पीड जो एयर फ्लो है उसको, बाकी यहाँ से आप अपना एयर फ्लो चेंज कर सकते हो। तो ये सब भी अगर यहाँ से चाहते हो तो आप कर सकते हो। इसके अलावा भाई वैले मोड हो गया, जब गाड़ी कहीं हम होटल वगैरह में जाते हैं तो वैले मोड में डाल सकते हैं, जिससे कि वो कोई छेड़खानी ना कर सके। ये क्वाइट मोड हो गया इसके अंदर। इसके अंदर भाई sound is provided only to front, भाई पीछे कोई बैठा है ना, मान लीजिए ड्राइवर कार चला रहा है और पीछे वाला बिल्कुल आवाज़ नहीं चाहता और आगे मंदी मंदी चाहता है, तो इसको क्वाइट मोड पे डाल सकता है। रेडियो, मीडिया, इसके अंदर जियो सावन का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है एक साल का। बाकी सेटिंग्स में ये आपको सारी व्हीकल की settings, navigation, sound, device connection, user profile, voice recognition, layout, यहाँ से लेआउट से आप इसका स्क्रीन का लेआउट चेंज कर सकते हैं।
ये पूरे आपको क्लासिक है, क्लासिक भी ये बेसिकली थीम दे रखी है। स्क्रीन सेवर भी चेंज कर सकते हो, स्प्लिट स्क्रीन को अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हो कि आप क्या क्या चीज़ चाहते हो। वेदर, स्पोर्ट्स, कैलेंडर, कंपास, ये सब चीज़ें हो जाएंगी। ब्लू लिंक हो गया। और इधर आपको ये बटन वाला जो फीचर है इसके अंदर आप भाई कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली बटन्स को कि आपको कैसे कैसे क्या करना है। Display on off, quiet mode एक सिंगल टिप से, जो ये स्टार वाला बटन है ना, बाकी नोटिफिकेशन यहाँ हो जाएंगी। और पूरे स्टूडियो की जो इसकी वो है ना मैनुअल, इसके अंदर आपको ई मैनुअल मिल जाती है। कुछ समझ नहीं आता है फॉर एग्जांपल तो वो देखने के लिए। बाकी ये चीज़ मुझे अच्छी लगती है, इसके अंदर आप यूज़र्स डाल सकते हो। बहुत को होती है ना छेड़छाड़ करने की, आपने अपनी कोई सेटिंग कर रखी है, अब कोई दूसरा गाड़ी चलाने जा रहा है, जो यूज़र है वो चेंज करके दे दो। गेस्ट यूज़र जैसे फ़ोन में भी कर लेते हैं, तो भाई वो एक डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और उसमें जो आपकी सेटिंग्स आपने कर रखी है ना वो छिड़ेंगी नहीं, तो एक ये अच्छी चीज़ हो जाती है। तो भाई यही कुछ है। बाकी टच एंड रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है इसका। और इसके अंदर सिर्फ एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले जो है वो आपको वायर्ड मिलेगा। बाकी डिस्प्ले ऑफ, होम आइकन्स को आप एडिट कर सकते हो, ठीक है, ये सब चीज़ें होती हैं। बाकी बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, इतना हार्ड एंड रूल नहीं है, हार्ड एंड टफ नहीं है। तो एक ये छोटी सी वीडियो थी सिर्फ इस इंफोटेनमेंट को लेके। तो भाई अ, अगर किसी को नहीं समझ आता है तो ये मोटी मोटी चीज़ हो जाएंगी। फ़ोन कैसे कनेक्ट करना है, वह अपना एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले कैसे कनेक्ट करना है, वैले मोड में कैसे डालनी है, तो एक ये छोटी छोटी सी हो जाएंगी। अ, एक ओवरव्यू हो जाएगा, इन डेप्थ तो नहीं होने का, तो एक ओवरव्यू हो जाएगा इस गाड़ी के तो इंफोटेनमेंट को लेके। तो चलिए आप मुझे बताना इस तरह की वीडियोज़ अगर आगे चाहते हो तो मैं और भी बना दिया करूँगा, और अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड SUBSCRIBE कर देना आप लोग।